मुश्किलों से कह दो कि उलझा न करे हमसे, मुश्किलों से कह दो कि उलझा न करे हमसे, हमें हर हाल में जीने का हुनर आता है। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Operation vijay में। दोस्तों मैं हूं अखिलेश यादव। जैसा कि advance math में हम लोग पढ़ रहे हैं mensuration, mensuration को जो है दो पार्टों में बांट के पढ़ते हैं। एक होता है थ्री डी और दूसरा होता है पार्ट टू डी। जैसे कहते हैं टू डी मतलब टू डायमेंशन, जिसमें आकृति का जो है सिर्फ क्या निकालना होता है, क्षेत्रफल निकालना होता है या उसका जो है परिमाप निकालना होता है। और थ्री डी में होता है दोस्तों लंबाई चौड़ाई के साथ साथ ऊंचाई निकालना होता है, उसमें आयतन निकालना होता है और वक्र पृष्ठ निकालना होता है। तो एकदम थ्री डी जो एकदम तसल्ली से एकदम विधिवत तरीके से पढ़े हैं, नहीं देखे हैं तो advance math के नाम से जो प्लेलिस्ट है वहाँ से जाके देख सकते हैं। अब हम लोग क्या पढ़ रहे हैं mensuration में, टू डी। इसमें देखिए त्रिभुज आता है, आयत आता है, वर्ग आता है, फिर जो है चतुर्भुज आता है, वृत्त आता है, ये सब पांच टॉपिक आते हैं। तो एकदम तसल्ली से हम लोग पढ़ रहे हैं एक एक टॉपिक। तो आज का जो टॉपिक है दोस्तों आयत, जिसे कहते हैं Rectangle. इसके पहले एक टॉपिक हो चुका है इसमें त्रिभुज, जिसे कहते हैं triangle. नहीं देखे हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, वहाँ से देखिएगा। देखिए आयत, आयत जिसे कहते हैं Rectangle, Rectangle क्या होता है ये आयत, जिसके आमने सामने की भुजाएं बराबर व समांतर हो और एक दूसरे से 90 डिग्री पर जुड़ी हो, उसे कहते हैं आयत। देखिए ये है आयत, ए बी सी और डी। देखिए आमने सामने की भुजाएं बराबर व समांतर है, समांतर मतलब कि इन दोनों के बीच का जो दूरी है समान हो। और ये देखिए ये एक दूसरे के समांतर है, हैं, और ये एक दूसरे से 90 डिग्री पर जुड़ी होती हैं, इसे कहते हैं आयत। इसमें निकालना क्या होता है, परिमाप। परिमाप मतलब होता है, परि मतलब चारों तरफ, माप मतलब होता है उसका योग। इसके भुजा के चारों तरफ का माप यानी चा-, सभी चारों भुजाओं का योग कर देंगे, वही कहलाता है परिमाप। समझ गए। जब कह दे कि किसी खेत के बाउंड्री पे ला जो है तार बिछाना है, या कह दे कि फ-, किसी खेत में मेड़ पर जो है, अ, मेड़ बनाना है, तो कहाँ बनाएंगे, यही परिमाप निकालते हैं चारों तरफ। समझ गए, ये होता है परिमाप। अब परिमाप बराबर होता क्या है दोस्तों, ये देखिए ये लंबाई है, ये लंबाई है, तो ये लंबाई जितनी है तो ये भी लंबाई है, तो दो लंबाई होती है तो दो चौड़ाई भी होती है। देखिए ये चौड़ाई है तो ये भी इसकी चौड़ाई है। ठीक, चैनल पर नए हैं दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। लास्ट तक देखिएगा, सबसे बेस्ट लगे तो लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। देखिए हमने कहा कि इसमें दो चौड़ाइयाँ होती हैं, दो लंबाइयाँ होती हैं, तो सभी का योग कर देंगे तो यही परिमाप बराबर होता है परिमाप, जिसे कहते हैं पेरीमीटर, पी से दर्शाते हैं। तो टू एल और टू बी, तो टू कॉमन कर लिए एल प्लस बी, यानी कह सकते हैं टू कोष्टक में लंबाई प्लस चौड़ाई। समझ गए, ये होता है परिमाप। अब होता है दोस्तों इसमें क्षेत्रफल, एरिया, एरिया जिसे कहते हैं। अब क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, मतलब एक लंबाई का उसके साथ एक चौड़ाई का मल्टीप्लाई कर देंगे, वही इसका इस पूरे का क्षेत्रफल निकाल के आ जाएगा, लंबाई गुणे चौड़ाई, ठीक, यानी एल गुणे बी होता है। अब तीसरा इसमें आपको पढ़ना पड़ता है विकर्ण, जिसे कहते हैं डायगोनल, विकर्ण, ठीक, डायगोनल मतलब डी से इसे डिनोट करते हैं। अब विकर्ण क्या है इसमें, विकर्ण हमेशा जो है दो विपरीत कोनों को छूता है। ये देखिए, ये कोना एक है तो ये कोना विपरीत है ना, तो इसको टच करने वाली रेखा यही विकर्ण कहलाती है। कभी भी कह दे कि एक आयताकार कमरा है, उसमें सबसे बताइए कि सबसे लंबी छड़ कहाँ रखी जाएगी, तो इसके विकर्ण में रखी जाएगी, क्योंकि विकर्ण जो है सबसे लंबा होता है। समझ गए, तो ये विकर्ण है तो ये भी विकर्ण होगा। तो एक विकर्ण से समझिए कि विकर्ण कैसे निकाला जाता है। ये हो गया आपका डी डायगोनल, ये लंबाई ये चौड़ाई, तो ये 90 डिग्री बन रहा है, तो आपको दिख रहा है ये राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा है। तो डी बराबर क्या होता है, इसका अंडर रूट लंब, लंब का स्क्वायर मत लंब का स्क्वायर या लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर, यही होता है ना। तो डायगोनल बराबर under root L square plus B square. इस तरीके से हमने परिमाप आपको बता दिया, एरिया कैसे निकालते हैं वो समझ गए, और जो है विकर्ण क्या होता है, एक एक चीज़ समझ लीजिए, उसके बाद हर एक क्वेश्चन लगाएंगे। बस ध्यानपूर्वक समझिए कि इसका जो है बेसिक चीज़ यही होता है कि इसका थ्योरी समझ जाइए। mensuration में सबसे चीज़ यही मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि आप इसका थ्योरी समझिए कि जब परिमाप की बात करेगी तो इससे भुजाओं का योग कर देंगे, ठीक। तो चलते हैं अब हम लोग क्वेश्चनों पर, देखिए कैसे लगाते हैं कि सामने ये क्वेश्चन है, क्या दिया है, एक आयताकार खेत जिसकी लंबाई और चौड़ाई क्रमशः लंबाई और चौड़ाई में क्रमशः कितने का अनुपात है, नाइन इस टू फोर के अनुपात में है, तथा खेत का क्षेत्रफल जो है 144 हेक्टेयर है, तो खेत की लंबाई आपसे पूछा है क्या होगी। देखिए एक आयताकार खेत है, यही कहा है ना आपसे, कह रहा है कि इसकी लंबाई और चौड़ाई में नाइन इस टू फोर, तो लंबाई हमेशा चौड़ाई से बड़ी होती है, तो नाइन इस टू फोर है अनुपात है, तो अगर हम इसे लंब, ये हो गया लंबाई आपकी नाइन इस टू फोर और चौड़ाई जो है आपकी है कितना? फोर। तो जब इसे अनुपात से रियल संख्या में बनाते हैं तो इसको यक्स मान लेते हैं, नाइन यक्स और फोर यक्स, यानी इसकी लंबाई जो है नाइन यक्स है और चौड़ाई फोर यक्स है। और जो ये क्षेत्रफल बीच वाला दिया है एक सौ चौवालीस हेक्टेयर, कितना दिया है? एक सौ चौवालीस हेक्टेयर। अब यही आपसे पूछा कि ये लंबाई बताइए रियल में कितनी है। तो एक चीज़ बताइए, क्षेत्रफल बराबर होता क्या है? लंबाई गुणे चौड़ाई, इसका मल्टीप्लाई करेंगे तो इस एक सौ चौवालीस हेक्टेयर के होगा कि नहीं, तो यही करेंगे। देखिए ये नाइन यक्स गुणे फोर यक्स बराबर ये करेंगे तो एक सौ चौवालीस। अब एक हेक्टेयर बराबर एक हेक्टेयर बराबर होता है दस हजार, दस हजार मीटर स्क्वायर। यही चीज़ समझिए, यही मेन था आपको समझाने का अर्थ। एक हेक्टेयर बराबर दस हजार मीटर, तो एक सौ चौवालीस हेक्टेयर में कितना मीटर स्क्वायर होगा, गुणे दस का हजार का मल्टीप्लाई कर देंगे। अब देखिए ये मीटर स्क्वायर में आ गया क्षेत्रफल, तो ये हो गया नौ चौके छत्तीस यक्स स्क्वायर बराबर एक सौ चौवालीस गुणे दस हजार। ठीक, यक्स का यक्स में मल्टीप्लाई किए तो यक्स स्क्वायर छत्तीस चौके हो गया जो है एक सौ चौवालीस, तो यक्स स्क्वायर बराबर आ गया चालीस हजार के, तो यक्स बराबर कितने का आएगा, तो इसका वर्गमूल कर देंगे चालीस हजार का, तो ये आ जाएगा दोस्तों दो सौ मीटर के। जब यक्स बराबर 200 के तो लंबाई कितनी है आपकी, लंबाई पूछा है कि लंबाई कितनी हो, तो अनुपात में लंबाई नाइन एक्स है, तो यहाँ पे यक्स के जगह पे 200 रख दीजिए, नौ गुणे दो सौ, तो ये आ जाएगा दोस्तों एक सौ अट्ठारह, अरे अट्ठारह सौ मीटर आ गया। लंबाई कितनी है इस आयताकार खेत की, 1800 मीटर। समझ गए? तो चलते हैं हम लोग अगले क्वेश्चन पे। देखिए दोस्तों आपके सामने बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है, तो ध्यानपूर्वक देखना। क्या दिया है, एक आयताकार खेत जिसकी लंबाई और चौड़ाई में थ्री इस टू टू के अनुपात में है, इस खेत के चारों ओर 2.5 मतलब ढाई रुपया प्रति मीटर की दर से तार लगवाया जाता है। तो हमने कहा आपसे शुरू में बताया कि तार कहाँ पे लगवाएंगे, उसके बीच में लगाएंगे खेत के कि बाउंड्री पे। तो जब बाउंड्री पे लगाएंगे ना, घेरा बना रहे हैं, तो जब भी बाउंड्री की बात करें तो क्या निकालेंगे, परिमाप। तो यहाँ पे देखिए लगवाने का को कुल खर्च जो है बासठ सौ पचास रुपया है। तो खेत की लंबाई आपसे पूछा है कि लंबाई कितनी है। देखिएगा परिमाप बराबर होता है, परिमाप बराबर होता है, सूत्र जानते हैं टू कोष्टक में ये लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, लेकिन यहाँ से लिखेंगे कुल खर्च बटे में खर्च प्रति यूनिट। अब ये चीज़ समझिएगा कि परिमाप कैसे। अगर हम कह दें कि एक व्यक्ति जो, जो है पचास रुपया प्रति मीटर की दर से कपड़ा खरीदता है और टोटल जो है कितना रुपया देता है, टोटल कपड़ा खरीदता है चाहे जितना मीटर, और टोटल देता है हज़ार रुपया। कितना देता है? उस दुकानदार को हज़ार रुपया देता है। हम कहेंगे आपसे कि बताइए वो वो व्यक्ति कितना मीटर कपड़ा खरीदेगा, तो कहेंगे कि मास्टर ऐसा करो कि एक हज़ार में पचास से डिवाइड कर दो तो ये कट जाएगा बीस मीटर। कितना कपड़ा खरीदेगा? बीस मीटर कपड़ा खरीदेगा। तो समझ गए, यानी कुल खर्च में बटे में प्रति खर्च से में अगर डिवाइड कर देंगे तो कितना मीटर निकल के आएगा, कितना मीटर खरीदा है वही निकल के आ जाएगा। उसी तरह ये देखिए सूत्र क्या, परिमाप जब भी खेत में लगाएंगे तार तो ये जो तार लगाया जाएगा इसके बाउंड्री पर लगाया जाएगा, तो बाउंड्री यानी परिमाप, तो परिमाप बराबर कुल खर्च बटे में खर्च प्लस खर्च प्रति यूनिट से डिवाइड कर देंगे तो परिमाप आ जाएगी। अब देखिए, अब अनुपात में लंबाई और चौड़ाई का अनुपात जो है दिया है three to three to two, तो लंबाई रियल में कितनी होगी, थ्री एक्स होगी, और चौड़ाई कितनी होगी, कहेंगे टू एक्स। इतना तो समझ गए। तो यहाँ परिमाप बराबर होता है दोस्तों टू कोष्टक में लंबाई यानी थ्री एक्स प्लस चौड़ाई टू एक्स, यही होता है ना परिमाप बराबर। और कुल खर्च कितना है बासठ सौ पचास बटे में खर्च खर्च बटे में यूनिट, यानी कितना है ढाई मीटर, तो ढाई रुपया प्रति मीटर। अब ये डेसिमल हटाने के लिए ऊपर जो है सौ से मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये डेसिमल हट जाएगा। अब ये जीरो से ये जीरो कट गया, पच्चीस पच्चीस संयम हो गया छः सौ पच्चीस, तो ये आ गया देखिए तीन दो पाँच यक्स, पाँच यक्स का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दस यक्स, और दस यक्स बराबर आ जाएगा पच्चीस सौ के। तो यक्स बराबर कितने के, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ढाई सौ मीटर आ गया। यक्स बराबर ढाई सौ के, तो लंबाई आपसे पूछा था खेत की, तो कितना है थ्री एक्स, तो थ्री एक्स बराबर क्या रखेंगे, जहाँ पे यक्स है वहाँ पे दो सौ पचास रख दीजिए, थ्री इंटू दो सौ पचास तो कितना आ गया सात सौ पचास मीटर आ गया। यानी उस खेत की लंबाई कितनी है सात सौ पचास। चौड़ाई पूछेगा तो इसी दो सौ दो में दो सौ पचास का मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगी आपकी चौड़ाई। समझ गए ये क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा था, तो इस तरह आपको पूछेगा। अब आपको ये नहीं दे देगा कि एक आयताकार कोई आयत है उसकी लंबाई और चौड़ाई कुछ है दस या पाँच, तो उसका क्षेत्रफल निकालिए। अब इस तरह नहीं, आपको इस तरह घुमा घुमा देगा। ठीक, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे हम लोग। देखिए दोस्तों आपके सामने ये क्वेश्चन है, बहुत ही ज़बरदस्त है। देखिए क्या कह रहा है, किसी आयताकार छत की टाइल, टाइलिंग में जो कि 60 मीटर लंबा व चा, चालीस मीटर चौड़ा है। कह रहा है कि एक छत है उस पर टाइलिंग लगवाना है, मतलब फर्श पर जो है टाइलिंग लगवाना है। वो छत कितना लंबा है, 60 मीटर लंबा, वो 40 मीटर चौड़ा है। ये जो कि टाइल्स लगे हैं उस पर, वे टाइल कितने मीटर के हैं? कह रहा है कि चार जीरो पॉइंट फोर मीटर भुजा वाले हैं, मतलब उसकी लंबाई भी जीरो पॉइंट फोर है और चौड़ाई भी जीरो पॉइंट फोर ही है। वर्गाकार टाइल्स है के भुजा वाले टाइल लगे हैं। यदि प्रत्येक टाइल की कीमत जो है पाँच रुपये थी तो कुल टाइल की कीमत कितनी होगी, यही आपसे पूछा है। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं कि अगर टोटल टाइल्सों की संख्या पता चल जाए तो उसमें हम पाँच से मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर एक टाइल की कीमत पाँच रुपये है तो टोटल टाइलों की टोटल टाइल में पाँच रुपये से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल अमाउंट निकल के आ जाएगा। तो यहाँ से कैसे निकलेगा टाइलों की संख्या, तो देखिए टाइल्स, टाइल्स की संख्या बराबर छत का क्षेत्रफल, छत का क्षेत्रफल बटे में एक टाइल का क्षेत्रफल। देखिए छत्र, अब जो टाइल्स है, जैसे मान लीजिए ये आयताकार छत है, ये 60 मीटर लंबा, ये 40 मीटर, तो जो टाइल्स लगवाया जाएगा इसके इसी फर्श फर्श पे तो लगाया जाएगा टाइल्स, यहीं पर लगाया जाएगा। तो ये जब निकालना रहे तो क्या निकालते हैं, क्षेत्रफल ही तो निकालते हैं। तो जब जो है इसके पूरे क्षेत्रफल में एक टाइल्स की जो है क्षेत्रफल से डिवाइड कर देंगे तो टोटल टाइल्सों की संख्या पता चल जाएगी। तो यहाँ से देखिए छत का क्षेत्रफल कितना कितना होगा, आयताकार है तो आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई, यानी साठ गुणे चालीस, ठीक। और एक टाइल्स का क्षेत्रफल जो है ये टाइल्स की एक भुजा जो है लंबाई और चौड़ाई 0.4 है, तो इसका जो है क्या होगा, 0.4 इंटू ज़ीरो पॉइंट फोर। क्यों? क्योंकि टाइल्स जो है वर्गाकार है तो वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा का स्क्वायर। अब ये पॉइंट में है तो मल्टीप्लाई कर दीजिए 100 से, तो ये डेसिमल हट जाएंगे। तो ये काट दीजिए कि पंद्रह, ये कट जाएगा पंद्रह चौके साठ, ये कट जाएगा दस बार में, तो यह आ जाएगा कितना, पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार टाइल्स लगे हैं। एक टाइल्स की कीमत पाँच रुपया, तो पंद्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार टाइल्स, टाइल्स की कीमत, कीमत कितनी हो जाएगी दोस्तों, पंद्रह हज़ार गुणे में पाँच कर देंगे तो आ जाएगा पचहत्तर हज़ार रुपये। समझ गए? तो इस तरह आप निकाल सकते हैं कि टाइल्सों की संख्या कितनी है। आप जो है अगर सूत्र पता है कि आयत का क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, आयत का परिमाप बराबर क्या होता है, या आयत का विकर्ण कैसे निकालते हैं, अगर ये तीनों पता है आपको तो आप निकाल सकते हैं। अगर कह दे तार बाउंड्री पर लगाना है तो तुरंत कहेंगे कि परिमाप, अगर टाइल्सों की बात करें तो क्षेत्रफल निकालेंगे। ठीक, तो I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी दोस्तों। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए कि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा और दोस्तों के बीच में शेयर करिएगा। कोई भी डाउट हो तो कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, अगले वीडियो में हम उसके डाउट को, हर एक डाउट को क्लियर कर देंगे। ठीक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों। जय हिंद।